ये बेटा क्वेश्चन नंबर फाइव है, ए सेट है A equal to two four six eight and B set equal to even numbers less than ten, कि टेन से छोटे जो इवन नंबर हैं वो है। हम इस सेट को बी सेट को इस तरह भी लिख सकते हैं, टेन से छोटे छोटे कौन से होते हैं, टू से स्टार्ट होते हैं, टू फोर सिक्स एट, आगे टेन नहीं लिखेंगे क्योंकि टेन से लेस लिखने थे तो इसलिए ये हो गए। अब इसमें आगे स्टेटमेंट्स के बारे में बताना, ये स्टेटमेंट्स दी हुई हैं कि ये ट्रू हैं या फॉल्स हैं। अब ये सबसेट के दो तरह दो टाइप्स होती हैं सबसेट्स की, एक होता है प्रॉपर सबसेट और दूसरा होता है इम्प्रॉपर सबसेट। प्रॉपर सबसेट वो होता है जिसमें एलिमेंट एक सेट के, जिस तरह ये ए सेट है इसके एलिमेंट टोटल हैं चार, अगर इसके हम सब सेट बनाते हैं तो और सब sets में एलिमेंट्स चार से कम होंगे, तीन हों, दो हों, एक एलिमेंट हो या एम्प्टी सेट हो, तो वो सारे इसके सब सेट होंगे और वो प्रॉपर सब सेट होंगे। लेकिन एंड वाला जैसे सब सेट बनता है वो बिल्कुल इक्वल होता है, इसके बिल्कुल इक्वल होता है, तो इक्वल सेट जो होता है वो उस वाले सेट को हम सब सेट तो कहते हैं, लेकिन वो होता है इम्प्रॉपर सबसेट। उसमें क्योंकि ये वाला, उसमें ये वाला साइन भी साथ अटैच हो जाता है, ये होता है इम्प्रॉपर सबसेट। या बच्चों के लेवल पे हम ये भी कह सकते हैं कि इक्वल का साइन है, मीन कि अगर इसके अंदर ये टू फोर सिक्स एट है तो इसका जो दूसरा सेट बनेगा उसमें भी टू फोर सिक्स एट, ये चारों के चारों यही वाले एलिमेंट होंगे और वो सब सेट होगा और इम्प्रॉपर सबसेट होगा। इसी तरह हमने बताना है। अब इसमें देखें कि ए सेट है, A set is a subset of B. इसमें आप यही अंदाज़ा कर लें थोड़ा सा कि इक्वल का साइन को बच्चे जहन में रखें कि क्योंकि अभी तक इनके लिए अभी ये इतने डिटेल से नहीं आए इनके इससे प्रीवियस जो नॉलेज है उसके मुताबिक। तो ए इज़ अ, देखें कि बी के इक्वल है, तो ए के एलिमेंट भी टू फोर सिक्स एट है और बी के एलिमेंट भी टू फोर सिक्स एट है, तो it's mean कि ये दोनों आपस में इक्वल हुए, तो ये हो जाएगा ट्रू। तो ये वाला A is a subset of B, तो ए के जो एलिमेंट हैं वो सारे के सारे बी में से ही लिए गए हैं, इक्वल नहीं बल्कि उससे कम है। अगर इक्वल का साइन होता है ना साथ ये वाला साइन इम्प्रॉपर का, तो फिर बिल्कुल सेम होने चाहिए थे। अब उससे एक एलिमेंट जो है वो बी से कम होने चाहिए, होने बी में से चाहिए लेकिन सारे के सारे नहीं, कम। इम्प्रो जो है ना ये प्रॉपर सबसेट की बात करें तो प्रॉपर सबसेट होना चाहिए। तो अब देखो लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि जो ए के एलिमेंट सारे के सारे बी के भी सारे के सारे एलिमेंट हैं, इस इस तरह ये ये प्रॉपर सबसेट नहीं है, तो ये हो जाएगा फॉल्स। बस स्टूडेंट ज़रा ये माइंड में रखें, अगर ये वाला साइन भी साथ हो तो मीन होता है कि वो इक्वल होने चाहिए, ए और बी दोनों इक्वल सेट है। अगर ये वाला साइन नहीं है तो मीन कि ये जो पहला होता है ना इसके एलिमेंट कम होने चाहिए, तमाम के तमाम एलिमेंट नहीं होते बल्कि उससे कम होते हैं, तो वो होता है प्रॉपर सबसेट। अब इसमें कह रहे हैं A set A is not a subset of B, क्योंकि ये सबसेट के साइन के बाद ऊपर ये लाइन ड्रा की है तो नॉट अ सबसेट, तो ए बी का सबसेट नहीं है, तो ये हो जाएगा ट्रू। सबसेट नहीं है बल्कि इक्वल सेट है वो। इस तरह वो कह रहे हैं ए और बी इक्वल नहीं है, A is not equal to B, तो ये भी गलत कह रहे हैं। हालांकि ए और बी आप देखें, ए सेट और बी सेट दोनों के एलिमेंट सेम है, ये इक्वल सेट हैं, तो यहाँ लिखा नॉट इक्वल टू, ये हो जाएगा फॉल्स। अब इसमें कह रहा है, अब इसमें ये कह रहा है कि B is not a improper subset of A। इसमें इक्वल कोई बच्चे माइंड में रख लें अगर कि बे जो बी सेट है वो ए के इक्वल नहीं है, हालांकि बी सेट जो है वो ए सेट के इक्वल है, तो ये फॉल्स। अब इसमें भी ऐसे है, B is a subset of A, तो जैसा कि मैंने स्टार्ट में एक इसका हिंट बताया है कि बच्चे इसको सिर्फ इसको इक्वल वाले साइन को माइंड में रखें कि जो बी सेट होता है और ये जो साइन होता है ये इम्प्रॉपर सबसेट का होता है। इम्प्रॉपर सबसेट जो होता है ना वो इक्वल होते हैं, तो इसमें आप ये समझिए कि बी सेट जो है वो ए सेट के इक्वल है, तो हाँ हमने पहले भी देखा है कि बी सेट जो है और ए सेट आपस में इक्वल हैं, तो ये ट्रू है, ट्रू।